1-2 महीना के, 3 महीना के बाद नवरात्र आने वाला है। नवरात्र तक अगर आप पकड़ लो, अभी हवन हवन नहीं करना, नवरात्र तक कर सकते हैं, या तात्कालिक लेवल पे अगर आप एक पंडित जी, 2 पंडित जी, 5 पंडित जी बैठाना है। सामूहिक, आपको पता होना चाहिए कि सामूहिक प्रार्थना में बहुत दम होता है। जब मिलके 5, हाँ ठीक है, 5 पंडित को लगाएंगे या 7 लगाएंगे, 11 पंडित लगाएंगे और जाप करवाएंगे। जाप करने के उपरांत जितना जाप पकड़ लो, एक मिनिमम टारगेट हो गया 1,25,000 मिनिमम टारगेट जप का मिनिमम टारगेट 1,25,000। तो दशमांश हवन होगा, ठीक है, 11-12 हजार का आहुति डाला जाएगा, है कि नहीं। ये काम वहां के जो पंडित होंगे वो लोग निर्धारण करेंगे कि हमें कितना जाप करना है। देखो, आप ये पंडित, 5 पंडित बैठेंगे, सामने लड़की बैठेगी, उनको प्रणाम करेगी, आशीर्वाद मांगेगी और बोलेगी कि मैं जप इत्यादि नादान हूं, अज्ञानी हूं, मुझे नहीं आता या मैं नहीं कर सकती। हे पंडित प्रवर, हे ब्राह्मण देवता, या हे जितने भी मेरे शुभचिंतक हैं, मेरे गुरुतुल्य हैं, मैं आपके शरण में हूं, मुझे मेरे अभिष्ट सिद्धि हेतु, मेरा विवाह इत्यादि हेतु मेरे लिए मंत्र जप या जो भी अभिष्ट है वो करा दीजिए। पंडित लोग फिर पांचों के पांचों निर्णय करेंगे या सात का सात वोट करेंगे कि इसके लिए इतना मंत्र जाप किया जाएगा, ठीक है, और फिर उसका इतना दशमांश किया जाएगा। ये ब्राह्मण निर्णय होता है, ब्रह्म विचार होता है। यहां मैं आपको कह दूं कि इतना ही कर दीजिए फिर हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। और तीसरा ये है कि अगर लड़की भी उसके साथ जितना जाने, जितना उसका ताकत है, रात को सोने से पूर्व हो या सुबह जब वो पूजा करती है तब भी अपने इच्छा मुताबिक, शक्ति मुताबिक, प्रार्थना मुताबिक शरणापन्न होके माला उठा के विधि के अनुसार, यूट्यूब में सारा विधि मेरे चैनल में है या किसी भी चैनल से आप विधि जप का विधि सीख लो, हिंदी में अवेलेबल है, हर भाषा में अवेलेबल है। उस हिसाब में अगर कुछ भी जाप करती है तो उसका सबसे ज्यादा कल्याण होता है। जो करता है अगर वो करे, करता मीन्स जो यजमान है वो करे पंडितों के साथ, तो ज्यादा अच्छा होता है, अच्छा रिजल्ट मिलता है और उसका अभिष्ट सिद्धि जल्दी होता है। लेकिन अगर वो बोलेगा कि मेरे पास बहुत पैसा है, पंडित जी ले लो और कर लो, उसमें रिजल्ट कम मिलता है।
नहीं, 2-2.5 घंटा नहीं चलता है। सोचो कि 10,000 का आहुति को खत्म करने के लिए कम से कम 5 दिन 6 दिन का टाइम लगता है। एक दिन में 1000 से ज्यादा आहुति तो नहीं कर सकता है कोई आदमी ना। अगर कोई पंडित बैठेगा अकेले 1000 आहुति पर डे का करेगा, और 10,000 का आहुति अगर करना है तो मिनिमम 10 डेज लगेगा। अगर बहुत 30 मार खा पंडित जी है तो चलो दिन में 1500 आहुति तक जा सकता है। हाथ ही दर्द दे देगा ऐसा करते करते, आहुति डालते डालते, ठीक है ना। आपकी तरफ 2.5 घंटा में वो लोग कर देते होंगे 10,000 आहुति, लेकिन मैं जितना मेरा अनुभव प्रैक्टिकल मैं खुद करता हूं, मैं वीडियो भी छोड़ा हूं, आप देखे होंगे। सुबह 8 बजे से बैठते हैं, शाम को 5:30 6 बज जाता है। दो बार एक बार खाने के लिए, एक बार चाय पानी का गैप पंडित लोगों को मिलता है। पूरा 8 घंटा से 11 घंटे का ड्यूटी लगता है। ऐसा ऐसा करके 10 दिन का ड्यूटी लगता है, वो तभी जाके पहुंच। मेरे हिसाब से तो पहला राउंड है 1,25,000, ठीक है। 1,25,000 का जप और 11-12 हजार का आहुति विवाह आदि मंत्र के लिए या माता कात्यायनी का मंत्र में करवा लीजिए, फिर आप खुद रिजल्ट देख लीजिएगा। और उसी में पता भी चल जाता है, आधा तो पूजा के समय से ही पता चल जाता है, नवरात्र में दिया से ही पता चल जाता है कि एक में होगा। किसी किसी का 3 प्रयास लगना पड़ता है। मैं किया हूं मेरी जिंदगी में, तभी इतना कॉन्फिडेंस मैं कह रहा हूं। एक का एकदम शादी नहीं हो पा रहा था, आधेड़ उम्र हो गया था, तो उसको 3 नवरात्र और 3 रुद्राभिषेक। नहीं, डिले का बात नहीं है। सोचो कि बृहस्पति भी सप्तम के ऊपर आ रहे हैं, बृहस्पति का अंतर्दशा भी आ रहा है, ऐसा योग पूरे लाइफ लॉन्ग पे तो नहीं आएगा ना। तो कह रहा हूं चल तो रहा है, लेकिन आपने अब सोचो अंतर्दशा चल रहा है लेकिन गोचर सपोर्ट में तो नहीं आया है ना। हाँ वही कह रहा हूं। तो मैं क्या कह रहा हूं, आप मेरा बात ध्यान से सुने प्लीज, एक मिनट। मैं ये कह रहा हूं कि देखो, जैसे उदाहरण दे रहा हूं आपको कि आने वाला समय में जितने सारे तुला राशि वाले हैं, छठा में शनि 1.5 साल के बाद जाएगा तो महाराज योग लगेगा। यानी धन धान्य भूमि भवन वाहन माता सुख मन मकान नौकरी चाकरी सब कुछ दे देंगे छठा का शनि, जैसे अभी कन्या राशि को देने वाला है। लेकिन अभी कन्या राशि वालों को नहीं मिल रहा है। क्यों नहीं मिल रहा है? क्योंकि उसके लिए जो कर्म करना चाहिए, जो मेहनत करना चाहिए, जो प्रयास करना चाहिए, वो नहीं किया। बिना कर्म में शनि तो फल नहीं देंगे। मैं यही कह रहा हूं कि अगर गोचर में बृहस्पति सपोर्ट करने के लिए आने वाला मार्च अप्रैल में आएंगे, लेकिन उसके लिए जो भी आपको जो भी आध्यात्मिक कर्म है, ग्रह शांति करना है, शरीर के जो मैलेफिक एनर्जी है उसको रिलीज डाउन करना है, और उसके लिए जो भी साधना तपस्या प्रार्थना करना है वो करना है। नहीं करेंगे तो बड़ा अच्छा योग नहीं लगेगा।
अभी से संकल्प कराते कराते जाओगे, नवरात्र में स्पेशल हवन कराओगे, या वो लोग बोल रहे हैं कि नहीं अभी से हम कर सकते हैं, फुर्सत है, तो अभी से कराते कराते चलिए, ठीक है ना। But the best one is Navratra और षष्ठी कात्यायनी को षष्ठी के दिन में ही और पूरे नवरात्र को उद्यापन विधान से करना। सिक्स्थ, देखिए नवरात्र मीन्स 9 दिन, प्रथमा द्वितीया तृतीया चतुर्थी पंचमी षष्ठी, तो षष्ठी मीन्स सिक्स्थ डे। हाँ, नवरात्र का सिक्स्थ डे, 9 दिन होता है ना, सिक्स्थ डे। हाँ हाँ, तो षष्ठी के दिन में माता कात्यायनी का पूजा होने के कारण षष्ठी कात्यायनी, एंड कात्यायनी एक ऐसा डिपार्टमेंट है जहां वो माता रानी शादी उदी का सब कुछ समझते हैं, समझाते हैं और करते करवाते हैं, ठीक है ना। तो जो डिपार्टमेंट में जाएंगे वहीं से फल मिलेगा ना, है कि नहीं। अभी हनुमान को बोलेंगे शादी करा दे, हनुमान खुद बचे ब्रह्मचारी। हाँ, 8 घंटा मिनिमम हवन लगता है। अगर आपके उधर पंडित are not ready तो यहां से बोलोगे तो मैं पंडित भेज दूंगा, मेरे पास मैं, लेकिन टाइम लगेगा ऐसे पंडितों को भेजने के लिए। हाँ है तो फिर करवाइए। ऐसा है, सोचिए, एक बात बताता हूं, पकड़ लो हमारे देश का कोई बड़ा सा राजा को पूजा करवाना है, है ना, उसके बहुत बड़ा राजा है और उसको पूजा करवाना है, वो अपना राजकार्य छोड़ के पूजा में 8-10 घंटा बैठेगा क्या? बताओ। पीएम साहब को अगर पूजा करवाना है तो देश को छोड़ के जाके पूजा में बैठेंगे क्या? पहले कर्म है ना। तीसरा यह है कि सभी कोई व्यक्ति पूजा में इतना देर बैठ नहीं सकता, इसीलिए उनके लिए फिर पंडित लगा के करना पड़ता है, उनके नाम गोत्र संकल्प करके। लेकिन वो प्रेजेंट रहेगी तो उसका फायदा है। हाँ हाँ, मेरे को आज भी याद है, एक बात क्लियर हो जाइए पहले। मैं देखा हूं कि जप में जो लोग भक्ति भाव से विनम्रता के साथ करता है, 11,000, 21,000, 31,000 में रिजल्ट दे देता है, ठीक है। और नहीं भी अगर करते हो, 1,25,000 का भी मिनिमम टारगेट लेके करते हो तो भी रिजल्ट मिल जाता है, ठीक है। और मेरे जीवन का जो सबसे बड़ा अनुभव मैं देखा हूं, चारपाई में ढो के लाया गया था पेशेंट को, रुद्राभिषेक, रुद्र यज्ञ, चंडीपाठ, चंडी यज्ञ एक साथ चल रहा है, और वो व्यक्ति पाठ खत्म होने के बाद अपने बलबूते में आके खड़ा होता है, बैठता है, चलता है।